जय हिंद बच्चों, आप सभी को Hind DEFENCE ACADEMY चैनल में स्वागत है। हम लोग इस चैनल पे NDA का कंप्लीट कोर्स जो है कराएंगे, जो कि Free of cost होगा। यहाँ पर जो है मैं, अ, मैथ्स सेक्शन डील करूँगा और बाकी जो टीचर्स हैं आपके जीएटी सेक्शन को डील करेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि NDA जो है उसको हम दो सेक्शन में कैटेगराइज करेंगे। एक जो सेक्शन होगा वो आपका मैथ्स सेक्शन होगा एंड जो दूसरा सेक्शन होगा वो आपका जीएटी सेक्शन होगा। जो मैथ सेक्शन होगा उसमें आपको टोटल जो है 120 क्वेश्चंस होंगे, 120 क्वेश्चंस मैथ्स में होंगे, जिसमें कि आपको हर क्वेश्चंस जो होगा वो 2.5 मार्क्स का होगा। इस तरह से ये टोटल जो होगा मैथ्स के 300 मार्क्स का होगा। जो जीएटी वाला जो सेक्शन है उसमें आपके 150 क्वेश्चंस होंगे और 150 क्वेश्चंस जो होंगे इसमें हर क्वेश्चन जो होगा वो 4 मार्क्स का होगा, यानी कि ये जीएटी जो सेक्शन होगा आपका 600 मार्क्स का होगा। तो यानी कि जो NDA में जो रिटन एग्जाम्स हैं, जो कि आपके रिटन एग्जाम में जो है दो सेक्शन में हम डिवाइड किए हैं, एक मैथ सेक्शन और एक जीएटी सेक्शन, ये दोनों मिला के जो है आपका 900 मार्क्स का होगा। ये आपका रिटन जो है वो 900 मार्क्स का होगा एंड जो एसएसबी होगा आपका वो आपका 900 मार्क्स का होगा। तो टोटल जो है रिटन और इंटरव्यू लेकर हम बात करेंगे एसएसबी, ये टोटल जो होगा 1800 मार्क्स का होगा। अब हम लोग यहाँ पर जो है मैथ्स, यहाँ पर जो है मैथ्स सेक्शन को डील करूँगा, इसलिए मैथ्स में जो है हम ये देखेंगे कि, अ, मैथ्स में कैसे जो है 250 प्लस स्कोर जो है किया जा सकता है, कौन सा जो टॉपिक ऐसे हैं जिससे, अ, क्वेश्चंस जो होंगे ज़्यादा वेटेज के आते हैं, कौन से क्वेश्चंस जो हैं सबसे पहले आपको किस चैप्टर पे जो है ज़्यादा कमांड करने की ज़रूरत है। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग ये देखेंगे कि जो मैथ सेक्शन है इसमें आपको अढ़ाई घंटा का पेपर होगा एंड यहाँ पर जो है टोटल 120 क्वेश्चंस हैं, जो कि अभी हम लोग बात किए थे कि हर क्वेश्चन जो है अढ़ाई मार्क्स का है, तो टोटल जो है 300 मार्क्स का है। देखिए इसमें जो है यदि आप 300 मार्क्स में जो मिनिमम जो क्वालिफाइंग नंबर रखा गया है आपका 75 नंबर है, यदि आप इससे कम यदि आप स्कोर करते हैं तो आपको जीएटी जो सेक्शन है वो आपका चेक नहीं होगा। तो सबसे जो ज़रूरी चीज़ है कि आप इसमें जो है मिनिमम क्वालिफाई तो आपको करना ही है, और किस तरह से जो है आपको जो है, अ, नंबर्स जो हैं आपको 250 प्लस जो है मार्क्स जो है कैसे हम लोग ऑब्टेन कर सकते हैं मैथ्स में, ये प्रॉपर स्ट्रेटेजी जो स्ट्रेटेजी जो है इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि कौन-कौन सा टॉपिक का सबसे ज़्यादा वेटेज है। देखिए जैसे बात करते हैं हम पहला टॉपिक जैसे कि सेट रिलेशन फंक्शन हुआ।
सेट रिलेशन एंड फंक्शन हुआ। जो इसमें जो आपके जो टोटल क्वेश्चंस होते हैं वो लगभग 10 से 12 क्वेश्चंस इससे आते हैं। और देखिए ये ऐसा नहीं है कि हर साल जो है आपके 10 से 12 क्वेश्चन, हम यहाँ पर लास्ट फोर या फाइव इयर्स की बात करते हैं तो ये लास्ट फोर और फाइव इयर्स की एवरेज हम देखते हैं कि लगभग अप्रोक्सीमेट जो है वो 10 क्वेश्चन के करीब आते हैं। इसमें कभी-कभी 12 भी आ जाता है, कभी-कभी 13 भी आ जाते हैं, कभी-कभी 8 भी आ जाता है, ठीक है। तो हम लगभग 10 से 12 क्वेश्चंस की बात करते हैं। इसके बाद जो है सेकंड जो चैप्टर होगा, जैसे हम मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट की बात करते हैं, इससे भी आपको लगभग 8 से 10 क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाता है। जो थर्ड जो इम्पोर्टेंट जो चैप्टर है, देखिए ऐसे तो सारे ही चैप्टर्स जो है इम्पोर्टेंट है, लेकिन अब यदि हम वेटेज के हिसाब से बात कर रहे हैं तो कौन-कौन सा टॉपिक जो होगा ज़्यादा वेटेज रखता है उसकी बात करते हैं। जो मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट है इससे भी आपके 8 से 10 क्वेश्चंस होते हैं। इसके बाद जो है प्रोबेबिलिटी हो गया, प्रोबेबिलिटी से भी लगभग आपके 10 क्वेश्चंस के करीब आते हैं इससे भी। इसके बाद आपका स्टैटिक्स पार्ट हो गया, स्टैटिक्स पार्ट से भी जो लगभग जो है आपको 10 क्वेश्चंस के करीब, हम एवरेज की बात कर रहे हैं, यहाँ से भी आपके 10 क्वेश्चंस जो हैं देखने को मिल जाते हैं। वेक्टर थ्री डी चैप्टर हो गया, वेक्टर एंड थ्री डी से भी लगभग जो है आपको कभी-कभी तो 15 क्वेश्चन भी आ चुके हैं इसमें, तो यहाँ से भी जो क्वेश्चन जो होंगे लगभग 10 से 13 क्वेश्चंस के करीब जो होंगे दोनों मिला के आ जाते हैं वेक्टर्स थ्री डी से। सिक्स जो इंपॉर्टेंट चैप्टर की हम लोग बात करेंगे तो देखेंगे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी जैसे कि स्ट्रेट लाइन हो गया, सर्कल हो गया, इसमें हम टोटल पांच चैप्टर में इसको डिवाइड करेंगे। एक स्ट्रेट लाइन हो गया, सर्कल हो गया, इसके बाद आपका एलिप्स हो गया, पैराबोला हो गया, हाइपरबोला हो गया। अब जो ये इसमें भी हम एक जो इसको डिवाइड करेंगे कॉनिक सेक्शन में। जो कॉनिक सेक्शन वाले जैसे कि आपका इलिप्स हो गया, पैराबोला हो गया, हाइपरबोला हो गया, कॉनिक सेक्शन से ज़्यादा कोई खास वेटेज इसमें नहीं रहता है, लेकिन फिर भी जो है कॉनिक सेक्शन से जो है, जैसे कि इससे कॉनिक सेक्शन से आपको तीन से पाँच क्वेश्चन कभी-कभी देखने को मिल सकते हैं, कभी-कभी दो भी आ जाता है, कभी-कभी तीन भी आ जाता है, कभी-कभी पाँच भी आ जाता है। जो स्ट्रेट लाइन सर्कल है, जैसे कि स्ट्रेट लाइन है, सर्कल है, ये सब चैप्टर से जो है कभी-कभी आपको जो है क्वेश्चन सात से आठ क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के बाद यदि हम बात करते हैं, जैसे कि जो डेरिवेटिव है, डेरिवेटिव से आपको तीन से चार क्वेश्चन हो जाएगा। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव से जो है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव से जो क्वेश्चंस जो बनेंगे यहाँ से सात से आठ क्वेश्चंस बनते हैं एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव चैप्टर से। इसके बाद जो है यदि हम इंटीग्रेशन की बात करेंगे, जैसे कि जिसमें कि हम डिफिनिट इंटीग्रेशन और इनडिफिनिट इंटीग्रेशन की बात करेंगे तो इससे दोनों मिला के लगभग चार से पाँच क्वेश्चंस के करीब आ जाते हैं। इसके बाद जो एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल है, जिसमें एरिया अंडर द कर्व की बात करेंगे तो इससे जो क्वेश्चन जो ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं, दो क्वेश्चंस के करीब होते हैं। जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है इसको डिफरेंशियल इक्वेशन, इससे भी क्वेश्चंस जो हैं आपके पांच क्वेश्चंस जो है देखने को मिल जाते हैं, लगभग पांच क्वेश्चन जो है डिफरेंशियल इक्वेशन से मिल जाते हैं। ये सब जो चैप्टर्स जो हैं, जैसे कि सेट रिलेशन फंक्शन हुआ, मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट प्रोबेबिलिटी, स्टैटिक्स हुआ, वेक्टर थ्री डी हुआ, डेरिवेटिव, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव हुआ, ये सब जो हैं ज़्यादा जो है वेटेज रखते हैं। साथ साथ हम बात करेंगे सीक्वेंस सीरीज जो है, सीक्वेंस एंड सीरीज से भी जो है आपका लगभग क्वेश्चन जो है पाँच से सात क्वेश्चन यहाँ से भी मिल जाते हैं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन से भी लगभग जो क्वेश्चन जो है वो आपको चार क्वेश्चन के करीब यहाँ से भी आपको मिल जाते हैं। तो आप इस तरह से देख सकते हैं कि जो सबसे जो ज़्यादा वेटेज इसकी बात करेंगे, जैसे सेट रिलेशन फंक्शन यहाँ से यदि हम बारह क्वेश्चन लेते हैं, मैट्रिक्स डिटरमिनेंट दस बारह दस बाईस हो गया, दस जो है बत्तीस दस बयालीस हो गया, यहाँ से यदि तेरह लेते हैं तो पचपन हो गया, आठ तिरसठ पाँच अड़सठ हो गया, और यहाँ से आठ सेवेंटी सिक्स हो गया। यहाँ से बात करते हैं अस्सी, देखिए यहाँ से लगभग जो है यहाँ तक हम बात करते हैं तो लगभग हंड्रेड क्वेश्चंस को करीब जो होगा ये सब चैप्टर से आएगा, हंड्रेड क्वेश्चंस। बाकी जो छोटे मोटे चैप्टर्स हैं उसमें एक आध क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन तक भी आ जाते हैं। जैसे परमुटेशन कॉम्बिनेशन है उसे कभी तीन से चार क्वेश्चंस भी मिल जाते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर में भी आपको चार क्वेश्चंस मिल जाते हैं। तो देखिए जो मेजर टॉपिक हैं आपको इस सारे टॉप, ये जो जहाँ जितना ये टॉपिक लिखे हैं इस पर तो आपको हर हाल पे बहुत ज़्यादा कमांड करना है, ठीक है। अब कैसे जो होगा इस टाइप, ये जो है कैसे कराएंगे हम लोग कि कम से कम जो है ये 250 मार्क्स जो है आप स्कोर करेंगे। देखिए सबसे पहले आप जब भी आ, कर रहे हैं, जो भी हम लोग यहाँ पर कराएंगे, सबसे उसका चीज़ का ज़रूरत है कि आप उस तरह से किस तरह से आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो भी हम लोग कंसेप्ट बना रहे हैं उस तरह उस कंसेप्ट को किस तरह से आप जो है अप्लाई कर रहे हैं, जो भी फार्मूला है आपके, ठीक है, उसको किस तरह से अप्लाई कर रहे हैं। तो ये सब जो है सारा चीज़ जो है ये किस तरह से आप कर रहे हैं, ये सारा जो है आपको क्लास में बताया जाएगा, ठीक है। सबसे पहले जो है हम एक टॉपिक को लेके चलते हैं, जो पहला टॉपिक जो है सेट रिलेशन फंक्शन जो है उसको हम लोग लेके चलते हैं और स्टार्ट करते हैं सेट रिलेशन फंक्शन से। देखिए।
Set relation and function. ठीक है, सबसे पहले हम बात करेंगे कि सेट होता क्या हो। देखिए सेट जो होता है ये कलेक्शन होता है of well defined object. Set जो होता है वो कलेक्शन होता है, set is collection of well defined object. देखिए वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट का मतलब क्या होता है? वेल डिफाइंड का मतलब होता है कि एक ऐसा डेफिनेशन जो है वो कभी पर्सन टू पर्सन वेरी ना करे, कोई भी इंस्टीट्यूशन टू इंस्टीट्यूशन वेरी ना करे, मतलब वो एक ऐसा डेफिनेशन जो है जो हर पर्सन के अकॉर्डिंग सेम रहे, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेल डिफाइंड बोलते हैं। तो वेल डिफाइंड जो है यानी कि इसका जो डेफिनेशन जो होता है वो आपका चेंज ना हो, definition does not vary from person to person, यानी कि इसका जो डेफिनेशन जो है वो पर्सन टू पर्सन आपका वेरी ना करे, यानी कि इस टाइप को हम लोग क्या बोलते हैं, वेल डिफाइंड। कैसे जानेंगे? जैसे मान लेते हैं कि एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसे मान लेते हैं कि आपसे ये पूछेंगे कि जो वॉवेल्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट जो हैं कौन कौन से होते हैं, इंग्लिश अल्फ़ाबेट का जो है वॉवेल कौन कौन से होते हैं। तो देखिए जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट के जो वॉवेल्स होंगे वो कौन कौन से होते हैं, ये सब हर लोगों के जो आप देखेंगे कि मान लेते हैं कोई पर्सन ए है, ये भी बताएगा कि जो वॉवेल्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट होते हैं ए ई आई ओ यू है। कोई दूसरा पर्सन है उसके अकॉर्डिंग भी यही होगा कि ए ई आई ओ यू है। तो यानी कि ये जो वॉवेल्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट का जो डेफिनेशन है ये पर्सन टू पर्सन वेरी नहीं कर रहा है, यानी हर पर्सन के अकॉर्डिंग यही होने वाला है ए ई आई ओ यू। इसका मतलब कि ये जो डेफिनेशन जो है ये वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट है, और यदि ये वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट है तो इसी का कलेक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, सेट बोलते हैं। तो सेट बेसिकली क्या हुआ कि वैसे ऑब्जेक्ट का कलेक्शन होता है जो वेल डिफाइंड हो। वेल डिफाइंड का मतलब कि यानी कि वैसा डेफिनेशन जो पर्सन टू पर्सन वेरी नहीं करे। जैसे एग्जांपल ये ले लिए हैं, जैसे मान लेते हैं और एग्जांपल्स की हम बात करते हैं कि जैसे मान लेते हैं कि जैसे कोई भी यहाँ पर ले लेते हैं कि top ten batsman of world, क्या ये वेल डिफाइन होगा या नहीं होगा? तो देखिए अब मान लेते हैं कि जो टॉप टेन बैट्समैन की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर ये पर्सन टू पर्सन जो है बैट्समैन वेरी कर सकते हैं। अब हर पर्सन के अकॉर्डिंग हो सकता है कि मेरे अकॉर्डिंग कोई और पर्सन, कोई और बैट्समैन है, किसी दूसरे पर्सन के अकॉर्डिंग कोई टॉप बैट्समैन कुछ और है, तो ये जो डेफिनेशन जो होगा वो वेरी कर सकता है, इसीलिए इसको हम लोग वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट नहीं बोलेंगे। जैसे और एग्जांपल लेते हैं, जो डेंजरस एनिमल का क्या कलेक्शन सेट कहलाएगा कि नहीं कहलाएगा? जो डेंजरस एनिमल होते हैं।
डेंजरस एनिमल जो है क्या ये वेल डिफाइन है या नहीं है? देखिए जो डेंजरस एनिमल जो होते हैं ना, ऐसा नहीं है कि ये पर्सन टू पर्सन जो है ये वेरी करेंगे कि नहीं। देखिए हर पर्सन के अकॉर्डिंग जो है, मान लेते हैं कि किसी पर्सन के अकॉर्डिंग हो सकता है कि उनको जो है छिपकली से भी डर लगता हो, कोई पर्सन है उसको जिसको कि मान लेते हैं कि बाघ से डर लगता है। तो ये जो है और डेंजरस एनिमल का जो कलेक्शन जो होगा वो वेल डिफाइन नहीं होगा बेसिकली, क्योंकि ये डेफिनेशन जो है वो पर्सन टू पर्सन वेरी कर रहा है, इसलिए इसको हम लोग वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट नहीं बोलेंगे। मान लेते हैं कि और एग्जाम्पल की बात करते हैं, जैसे जितने भी <coughs> आपके बुक्स जो हैं रिटन बाई, जैसे मान लेते हैं कि प्रेमचंद के द्वारा, जितने भी प्रेमचंद के द्वारा जो हैं किताबें लिखी गई हैं, क्या ये वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट होगा कि नहीं होगा? तो देखिए ये हर पर्सन के अकॉर्डिंग सेम होगा। इनके द्वारा जो किताब जो लिखी गई है, ऐसा नहीं होगा कि कोई पर्सन के अकॉर्डिंग कुछ और हो जाएगा, दूसरे पर्सन के अकॉर्डिंग कुछ और हो जाएगा। तो ये जो होगा वेल डिफाइंड की कैटेगरी में आ जाएगा। ठीक है, यदि ये वेल डिफाइंड के कैटेगरी में आ जाएगा तो इसका कलेक्शन को हम लोग क्या बोलेंगे, सेट बोलेंगे। तो यानी कि सेट बेसिकली होता क्या है कि जो वेल डिफाइंड जो ऑब्जेक्ट होते हैं उसी का कलेक्शन होता है। यहाँ पर हम लोग ये तो समझ गए कि सेट किसको बोलते हैं। अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे कि सेट को रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं। तो सेट का रिप्रेजेंटेशन का दो तरीका होता है। सेट को रिप्रेजेंट करने का रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट जो है उसको दो तरीका से हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं, यानी लिख सकते हैं। सबसे पहले जो है, उससे पहले हम लोग जानेंगे कि सेट को लिखते कैसे हैं। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि सेट को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। सेट को जो है कैसे लिखते हैं। जैसे अभी हम लोग एक एग्जाम्पल की बात किए थे कि जो वॉवेल्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट की हम लोग बात कर रहे हैं, तो वॉवेल्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट में जो है, जैसे हम लोग जानते हैं कि ए है, ई है, आई, ओ, यू है। अब इस चीज़ को हमको सेट के फॉर्म में लिखना है तो कैसे लिखेंगे? देखिए सेट को जनरली बात कर रहे हैं, हमेशा नहीं, जनरली जो है कैपिटल लेटर में लिखते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है स्मॉल में भी लिखा जा सकता है। सेट के अंदर जो है, सेट को सबसे पहले हम लोग क्या लिखते हैं, करली ब्रेसेस के अंदर लिखते हैं। ये जो हुआ करली ब्रेसेस हुआ। अब इस करली ब्रेसेस के अंदर जो भी आपके ये इंग्लिश अल्फ़ाबेट के वॉवेल्स हैं ए ई आई ओ यू, इसको लिखते हैं, यानी ए हो गया ई आई ओ यू। सबसे पहले कैसे लिखते हैं, जो भी इसको एलिमेंट्स बोलते हैं, जो वॉवेल्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट यहाँ पर लिखे हैं ए ई आई ओ यू, ये बेसिकली आपके एलिमेंट्स हैं और ये सब एलिमेंट को जो है ये करली ब्रेसेस के अंदर रखते हैं। ठीक है, और यहाँ पर जो है कोमा के द्वारा सेपरेट करते हैं। यानी सेट को कैसे लिखते हैं, एक करली ब्रेसेस के अंदर रखते हैं और जो भी एलिमेंट्स हैं उनको कोमा के द्वारा सेपरेट करते हैं।
ठीक है। अच्छा, यहाँ पर जो ये करली ब्रेसेस का मतलब क्या है, देखिए कुछ ब्रैकेट्स के बारे में भी बात कर लेते हैं। जैसे इस तरह से आपको लिखा गया है, इसको हम लोग क्लोज ब्रैकेट बोलते हैं। इसका मतलब हुआ कि जितने भी नंबर्स हैं, all numbers from A to B, मतलब कि ए से बी तक जितने भी नंबर है और ए और बी को आपको इंक्लूड कर रहे हैं, तभी तो फ्रॉम ए टू बी बोल रहे हैं कि यानी कि ए और बी के बीच के तो सारे नंबर लेने हैं और साथ साथ ए और बी को भी इंक्लूड करना है, यानी कि all numbers from A to B, A से बी होगा। और इस तरह से यदि लिखा गया है इस ब्रैकेट को, तो हम लोग ये देखेंगे कि इसको यहाँ पर जो होगा all number, all number between A to B, यहाँ पर जितने भी नंबर हैं ए से बी के बीच में तो सारे नंबर कंसिडर किए जाएंगे। यहाँ पर ये ब्रैकेट लगने का मतलब है कि ये ओपन है, यानी कि यहाँ पर बी को हम इंक्लूड नहीं करेंगे जबकि ए को जो है इंक्लूड करेंगे। यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं including A and excluding B, यानी कि यहाँ पर ए को इंक्लूड करेंगे लेकिन बी को एक्सक्लूड कर देंगे। उसी तरह से यहाँ पर ये ब्रैकेट लिखने का मतलब है, इसका मतलब है कि ए और ए और बी के बीच में जितने नंबर हैं उसी नंबर को हम लोग कंसीडर करेंगे। All number between A and B, A और बी के बीच में जितने नंबर हैं ये होगा। करली ब्रेसेस का मतलब क्या है, देखिए करली ब्रेसेस में वही नंबर आते हैं जैसे यहाँ पर ए और बी लिखे हैं, तो इसका मतलब कि केवल इसका इस ब्रेक इस ब्रेसेस के लिखने का मतलब ये होता है कि इसमें केवल ए और बी ही नंबर आएगा, ये ओनली ए एंड बी होगा, इसके बीच में कोई नंबर नहीं होंगे, केवल ए और बी होगा। जब दोनों पर हम लोग क्लोज ब्रैकेट लिखे हैं तो इसका मतलब कि उसके बीच के तो सारे नंबर लेंगे और साथ साथ जो ए और बी को भी इंक्लूड करेंगे। इसमें जो है ए और बी के बीच में सारे नंबर लेंगे, ए को तो इंक्लूड करेंगे, बी को एक्सक्लूड करेंगे। ये ए और बी दोनों पर ओपन ब्रैकेट है तो इसमें सारे नंबर जो होंगे ए और बी को ले, बीच का लेंगे, ए और बी को यहाँ पर हम लोग इंक्लूड नहीं करते हैं। और जब करली ब्रेसेस लिखते हैं तो इसका मतलब जो भी करली ब्रेसेस के अंदर एलिमेंट्स लिखे गए हैं तो यही सब एलिमेंट्स जो हैं वो करली ब्रेसेस के अंदर आपके रहते हैं, ठीक है। अच्छा, करली ऐसा कोई ब्रैकेट नहीं होता है, या करली ब्रेसेस के साथ क्लोज ब्रैकेट नहीं हो सकता है, या फिर हम इस तरह से नहीं लिख सकते हैं। करली ब्रेसेस के साथ केवल करली ब्रेसेस ही आता है। आप ओपन के साथ क्लोज ओपन ओपन हो सकता है, क्लोज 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 ओपन हो सकता है, लेकिन करली ब्रेसेस के साथ करली ब्रेसेस ही आता है और कोई ब्रैकेट नहीं आता है।
तो अभी हम लोग बात कर रहे थे कि सेट को कैसे लिखते हैं, तो सेट को हम लोग करली ब्रेसेस के अंदर लिखेंगे और जो भी एलिमेंट होगा उसको कोमा के द्वारा सेपरेट करेंगे, ठीक। <coughs> सॉरी, देखिए सेट के अंदर जो भी एलिमेंट्स है, जैसे यहाँ पर ए ई आई ओ यू है, यहाँ पर सेट में जो भी एलिमेंट लिखे गए हैं इनका ऑर्डर मैटर नहीं करता है। कहने का मतलब ये हुआ कि आप ए को जो है, अब जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट प्लेस पर लिखे हैं, आप ए को थर्ड प्लेस पर लिख लीजिए या ओ को जो है फर्स्ट प्लेस पर लिख लीजिए, तो इसका ऑर्डर जो है, जो भी एलिमेंट सेट के अंदर लिखे गए हैं उनका ऑर्डर मैटर नहीं करता है। यानी कि in set order is immaterial. Set के अंदर जो होता है order does not matter. Set के अंदर जो है ऑर्डर जो है वो मैटर नहीं करता है, ठीक है। और साथ साथ हम लोग ये भी ध्यान रखेंगे कि जैसे मान लेते हैं कि सेट के अंदर जो है एक एलिमेंट को आपको रिपीटेशन किया गया है, जैसे मान लेते हैं कि ये सेट ए को यदि दो बार लिख रहे हैं, जैसे कोई एग्जांपल लेते हैं ए ए ई आई ओ यू। अब देखिए यहाँ पे सेट के अंदर जो है, जैसे कि हम लोग A comma A E comma E comma E इस तरह से लिखे हुए हैं, तो जो सेट के अंदर जो होता है ना कि यदि कोई भी एलिमेंट सेम है तो उसको हम जैसे यहाँ पर ए दो बार है तो उसको दो बार नहीं काउंट करते हैं, यानी सेट के अंदर एलिमेंट का रिपीटेशन अलाउ नहीं करते हैं। मतलब लिखने के लिए तो आप सेट के अंदर लिख सकते हैं, लेकिन उसको ऐसा नहीं होगा कि ए को दो बार काउंट करेंगे, ई को तीन बार काउंट करेंगे। इसमें हम लोग जो है यूनिक रखते हैं, ए को एक ही बार काउंट करेंगे, ई को एक ही बार काउंट करेंगे, भले ही ए ई जो है वो कितना बार भी लिखा गया, ठीक है। यानी कि सेट के अंदर जो होते हैं एलिमेंट्स का जो है रिपीट जो है हम नहीं करते हैं। यदि इस तरह से यदि रिपीट के फॉर्म में लिखा गया है तो उसको हम लोग एक ही एलिमेंट की तरह काउंट करेंगे, यानी कि इसमें बोलेंगे कि इसमें एलिमेंट एक ए ए है, ई है, आई ओ यू, यानी कि इस सेट के अंदर टोटल पांच एलिमेंट हैं, ठीक है। अच्छा, नंबर ऑफ एलिमेंट्स हमको लिखना है, number of elements of set B इस तरह से लिखना होगा, तो इसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में इसको number of element in the set B लिखते हैं, जो कि यहाँ पर कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। सेट का जो रिप्रेजेंट करते हैं, सेट को जो लिखने का जो तरीका होता है वो दो टाइप से हम लोग सेट को लिखते हैं। वो दो टाइप से कैसे कैसे सेट को लिखते हैं। एक जो होता है वो रोस्टर फॉर्म होता है, सेट को जो लिखने का तरीका जो होता है एक रोस्टर फॉर्म होता है, एंड दूसरा जो होता है वो सेट बिल्डर फॉर्म होता है, सेट बिल्डर फॉर्म होता है। रोस्टर फॉर्म क्या होता है, दोनों की बात कर लेते हैं कि रोस्टर फॉर्म में कैसे हम लोग सेट को लिखते हैं और सेट बिल्डर फॉर्म में कैसे जो है हम लोग सेट को लिखते हैं। देखिए रोस्टर फॉर्म में क्या होता है कि जैसे कोई भी हमने सेट को लिखे हैं, सेट के अंदर जो भी आपके एलिमेंट्स हैं उस एलिमेंट को आपको लिखा जाता है, ठीक है। कैसे, मतलब जैसे मान लेते हैं एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे अभी हम लोग बात किए हैं कि वॉवेल्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट है, अब इसके अंदर क्या होता है रोस्टर फॉर्म में कि जो भी आपके इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स के वॉवेल्स हैं उसको आपको एक एक करके हम लोग रोस्टर फॉर्म में लिखते हैं, और चूंकि सेट है उसको तो करली ब्रेसेस के अंदर ही लिखेंगे जो भी एलिमेंट्स होगा। अब जो भी इसके एलिमेंट है उसको एक एक करके लिखेंगे और कोमा के द्वारा सेपरेट करते रहेंगे। ए है, ई, आई, ओ, यू। इस फॉर्म में यदि हम लिखते हैं कि यानी कि एलिमेंट को जो है एक एक करके लिखते हैं और कोमा के द्वारा सेपरेट करके लिखते हैं, ये जो है इस फॉर्म को हम लोग रोस्टर फॉर्म बोलते हैं। दूसरा जो फॉर्म होता है वो सेट बिल्डर फॉर्म होता है। सेट बिल्डर फॉर्म क्या होता है, नाम से ही मतलब है कि यहाँ पर क्या है कि सेट बिल्डर, यानी कि हम एक तरह से बोल सकते हैं कि सेट को बिल्ड करते हैं। एक्चुअली सेट को बिल्ड करने का मतलब यहाँ पर यह हुआ कि जैसे यहाँ पर हम वॉवेल्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर एक ऐसा सेट लेते हैं। अब यहाँ पर लिखेंगे एक्स सच दैट, अब यहाँ पर जो भी है, यहाँ पर किस चीज़ को हम लोग सेट लिख रहे हैं कि वॉवेल्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट होना चाहिए, यहाँ पर एक्स लिखेंगे और इस एक्स का प्रॉपर्टी लिख लेंगे, और एक्स है क्या उसके बारे में बात कर रहे हैं, एक्स है क्या, वॉवेल्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट। इसी चीज को स्टेटमेंट के फॉर्म में लिख देना ही सेट बिल्डर फॉर्म होता है। तो एक्स जो है क्या है, वॉवेल ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट, ये इंग्लिश अल्फ़ाबेट के वॉवेल्स है। यानी कि दोनों में अंतर क्या है कि रोस्टर फॉर्म में है जो भी आपके इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स के वॉवेल्स हैं उनको एक एक करके लिख देना, वो रोस्टर फॉर्म हो गया, और उसी के स्टेटमेंट के फॉर्म में लिख देना, ये क्या कहलाएगा, सेट बिल्डर फॉर्म होगा। ठीक है। अब यहाँ पर जो है जैसे और कुछ एग्जांपल्स की बात करते हैं कि जो रोस्टर फॉर्म से कन्वर्ट कैसे करेंगे सेट बिल्डर फॉर्म में, या सेट बिल्डर फॉर्म से कैसे जो होगा रोस्टर फॉर्म में हम लोग कन्वर्ट करेंगे। जैसे मान लेते हैं कि एग्जांपल लेते हैं, जैसे यहाँ पर जो है x such that x square less than 25 where x belongs to natural number। अब देखिए यहाँ पे जो है इसको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखे हैं लिखे हैं, इसको हमको रोस्टर फॉर्म में लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे। यहाँ पर क्या है, x such that x square less than 25, जहां पर x आपका नेचुरल नंबर है, यानी कि हम वो x को कंसिडर करना है, वो x को वैल्यू को लिखना है कि जिसका कि स्क्वायर करें तो वो 25 से जो है छोटा हो जाए। तो हम लोग वो नेचुरल नंबर की बात करेंगे जिसका कि स्क्वायर करें और 25 से छोटा हो जाए। तो हम देखेंगे कि वन जो है, यदि वन का स्क्वायर करते हैं तो वो भी 25 से छोटा होता है, टू का स्क्वायर फोर होता है वो भी 25 से होता है, तो टू को भी ले लेंगे। थ्री का स्क्वायर नाइन होता है वो भी 25 से छोटा है, यानी थ्री ले लेंगे। यानी कि जितने भी नेचुरल नंबर, वो सारे नेचुरल नंबर इसमें हम लोग कंसीडर करेंगे कि जिसका स्क्वायर करें तो 25 से छोटे होंगे। तो कौन कौन से ऐसे नेचुरल नंबर होंगे जिसका कि स्क्वायर करें तो 25 से छोटा हो जाएगा। जैसे वन का स्क्वायर जो होता है वन होता है, टू का स्क्वायर फोर होता है, थ्री का स्क्वायर नाइन है, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन है। सॉरी, यहाँ पर आपको नेचुरल नंबर को लेना है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। यदि फाइव लेते हैं तो फाइव का स्क्वायर जो हो जाएगा आपका क्या होगा, ट्वेंटी फाइव, जो कि हमको ट्वेंटी फाइव से छोटे लेने हैं। तो यानी कि x के ये सब वैल्यू जो है, यानी वन टू थ्री फोर, ऐसे ये चार नेचुरल नंबर हैं जिसका कि स्क्वायर करेंगे तो वो क्या होगा, ट्वेंटी फाइव से छोटा होगा। तो यानी कि ये जो है आपका सेट बिल्डर फॉर्म हुआ, ये कौन सा फॉर्म हुआ, ये रोस्टर फॉर्म हुआ। तो कैसे सेट बिल्डर फॉर्म को जो है रोस्टर फॉर्म में हम लोग लिखेंगे। अब यहाँ पर जो है, अब कभी-कभी कन्वर्जन आपको एक और एग्जाम्पल की एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं। जैसे मान लेते हैं कि कोई सेट हमने लिए A is equal to x such that, या इसको अब ये एग्जाम्पल जो है रोस्टर फॉर्म में लिखते हैं, A is equal to one by two, two by three, three by four, four by five, five by six, इस तरह से ये रोस्टर फॉर्म है और इसको हमको सेट बिल्डर फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो कैसे इसको सेट बिल्डर फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे? कभी भी रोस्टर फॉर्म से सेट बिल्डर फॉर्म में जाना है तो आपको पैटर्न को आइडेंटिफाई करना है, और जो पैटर्न को आइडेंटिफाई आप कर लिए उसी को स्टेटमेंट के फॉर्म में लिख लीजिए। अब ये पैटर्न कैसे बन रहा है, ए बराबर एक क्या है, किसके बराबर है, वन बाई टू यहाँ पर लिखें, एलिमेंट किस फॉर्म में है, one by two, two by three, three by four, four by five, five by six है। यहाँ पर क्या चीज़ हम ऑब्जर्व कर रहे हैं कि जो भी आप देखिए कि यहाँ पर जो है, जो भी डिनोमिनेटर वाला जो वैल्यू है वो न्यूमरेटर से जो है आपका एक ज़्यादा है। यानी कि देख रहे हैं कि यहाँ पर वन है तो एक ज़्यादा है, यहाँ पर टू है तो एक ज़्यादा है, थ्री यहाँ पर ज़्यादा है। तो यानी कि हम ये बोल सकते हैं कि जो भी डिनोमिनेटर वाला जो वैल्यू है वो आपका न्यूमरेटर से कितना ज़्यादा है, एक ज़्यादा है। तो यानी कहने का मतलब कि यदि न्यूमरेटर यदि आपका n है तो डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, n प्लस वन। अब इसी चीज़ को आप स्टेटमेंट के फॉर्म में लिख लीजिए, यानी कैसे लिखेंगे, x such that x is equal to n divided by n plus one. अब देखिए यहाँ तक लिखने से ही आप काम नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर हमको ये भी बताना पड़ेगा कि n है क्या, नेचुरल नंबर है, होल नंबर है, क्या इंटीजर है। यहाँ पर ये देखिए कि ये one two three four five six ये सारे नेचुरल नंबर है, तो हम ये लिखना पड़ेगा कि n जो है बिलोंग्स टू नेचुरल नंबर। अच्छा, n belongs to natural number लिखने से भी आपका ये करेक्ट नहीं होगा। नेचुरल नंबर तो आपके इनफाइनाइट है one two three four five six seven, ये यहाँ तक भी लिखने से नहीं होगा, हमको ये देखना पड़ेगा कि आखिर नेचुरल नंबर एन कहाँ तक लिख रहे हैं। तो देखिए कि ऊपर वाला जो एन है वन टू थ्री फोर फाइव, यानी कि हम जो है एन जो है फाइव तक गए हैं, तो हम बोल सकते हैं कि एन जो है belongs to natural number and यहाँ पर लिख सकते हैं कि एन जो है वो कहाँ से कहाँ तक लाई कर रहा है, वन से लेके फाइव तक, ठीक है। यानी कि एन जो है वन से लेके आपके फाइव तक लाई कर रहा है, जहाँ पर एन जो है आपका क्या है, नेचुरल नंबर है। तो इस तरह से इसको हम लोग सेट बिल्डर फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। तो कैसे जो है हम लोग कन्वर्जन देखेंगे कि रोस्टर को set builder form, set builder form को रोस्टर फॉर्म में। आज के जो क्लास जो है उसमें हम लोग बेसिक किए हैं, इंट्रोडक्शन क्लास किए हैं, इसका प्रॉपर जो है हम लोग अगले क्लास में करेंगे, क्वेश्चंस भी करेंगे कि जो आपको प्रीवियस ईयर जो आए हुए हैं वो सारे क्वेश्चंस जो हैं हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। आज का क्लास इतना ही तक रखते हैं। जय हिंद बच्चों।